इसमें से बहुत सारे प्लेयर्स हो सकता है कि अगले दो तीन साल बाद आपको देखने को भी ना मिले इंग्लैंड की टीम में। उन्होंने टी ट्वेंटी को थोड़ा सा एडवांस करके ओडीआई बनाया, 2019 का World Cup जीत लिया, लेकिन ये कभी भी बहुत अच्छी टीम ओडीआई की नहीं रहे हैं। उनके बॉलर्स कभी भी अच्छे नहीं रहे, घटिया किस्म के बॉलर हैं। दोस्तों कंटेंट अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें इसके लिए बेल आइकन दबाने के बाद ऑल पे जरूर क्लिक कर देना। अरे यार दुनिया में ना कुछ लोगों को कुछ चीजों की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, जैसे मुझे पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत है, आप लोग को अच्छे कंटेंट की बहुत ज्यादा जरूरत है, पाकिस्तानी टीम और बाबर आजम को जिम्बाब्वे की बहुत ज्यादा जरूरत है इंक्लूडिंग नेपाल, एंड इंग्लैंड को पाकिस्तानी बॉलर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है भाई, नहीं चल रहा है उनका, मतलब साढ़े चार सौ साढ़े चार सौ मारते थे यार पाकिस्तानी बॉलर्स को वो लोग, अब किसी को यार डेढ़ सौ दो सौ भी नहीं मार पा रहे, ये हालत हो गई है। अब आप पूछोगे
भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप?
तो मैंने सोचा यार बचपन का प्यार है, क्यों ना थोड़ा सा इसे भी किया जाए, क्रिकेट भी लेकर आएंगे और इससे रिलेटेड जितने भी चीजें होंगी इस चैनल पे आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना भाई, और बता देना कैसा लगा। टैग के साथ साथ मैं कोशिश करूंगा टैग के साथ साथ इसको भी लाने की, क्योंकि वैसा टाइम भी चल रहा है और इसमें पैसे भी बहुत हैं। चलिए उस पर बात नहीं करेंगे, बाद में बात करेंगे। और इस चैनल पे आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स मिलेंगे। बहुत सारे लोग बहुत सारे वीडियोस बनाते हैं, बहुत ज्यादा चिल्लाते भी हैं, कुछ लोगों का धंधा इसी पे चलता है पाकिस्तान में, लेकिन हम चिल्लाने वाला काम नहीं करेंगे, हम किसी नॉर्मल टॉपिक के ऊपर लॉजिकल बात करेंगे, क्योंकि मैं भी बहुत पहले से क्रिकेट देख रहा हूँ, मैं बात नहीं करता, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कुछ पता नहीं है यार, हम इंडियंस हैं, हमको सब कुछ पता है। और आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स भी देंगे, जैसे अगर कोई पाकिस्तानी या कहीं के लोग आगे बोलते हैं कि शोएब अख्तर सहवाग को बहुत परेशान करता है, तो आप बता सकते हो नहीं यार, सहवाग का ओडीआई का एवरेज शोएब अख्तर के अगेंस्ट 69 का है और 59 का टेस्ट में, तो ये कोई खराब नहीं है, बहुत बुरी तरह मारा है। ऐसा मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ कि जाके वहां पे कह दो, लेकिन मैं भी फेसबुक पे लड़ते रहता हूँ ऐसे अलग अलग नाम से, आप भी करते होगे तो जाके आप ऐसे कह सकते हो। ऐसे बहुत सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स मिलते रहेंगे। आज के टॉपिक है इंग्लैंड की हालत खराब क्यों है, इसके ऊपर बहुत पहले से चर्चा करेंगे, बहुत पहले से, क्योंकि मैं 1996 World Cup के बाद से मैच देखना चालू किया हूं, तो मेरी उम्र करीब करीब मेरे ख्याल से सात आठ साल, एंड तब से मैं पसंद करता हूँ क्रिकेट देखना, क्योंकि मैं इंडियन हूँ। चलिए क्यों हालत खराब है उसके बाद हम इंडिया श्रीलंका के ऊपर भी बात करेंगे, और आप भी अपने कमेंट्स नीचे लिख के मुझे बताना कैसा लगा, और अगर ऐसे कंटेंट चाहिए तो बताते रहना। सबसे पहले बात करेंगे यार कि बहुत पहले से, मतलब यार आपको पता है इंडिया को चोकर कहा जाता है, साउथ अफ्रीका को चोकर कहा जाता है, क्योंकि हम लोग सेमीफाइनल फाइनल में हार जाते हैं। लेकिन आपको पता है कि किसी भी आईसीसी इवेंट अगर टोटल कर दिया जाए ना, तो सबसे ज्यादा बार ऑस्ट्रेलिया के बाद इंग्लैंड गया हुआ है, ठीक है, एंड फाइनल्स एंड सेमीफाइनल्स में। एंड आपको पता है कि 1975 से लेके 1987 तक, 1992 तक ये हर एक सेमीफाइनल फाइनल में गए हुए थे और एक बार भी नहीं जीते। तो सबसे बड़े चोकर तो यही लोग हैं। एंड इनकी ओडीआई की टीम कभी भी अच्छी नहीं रही है 2015 World Cup के पहले। अगर आप ऐसे क्रिकेटर्स की 100 ओडीआई क्रिकेटर की लिस्ट बनाओ जो कि ग्रेटेस्ट हो आपके हिसाब से, ठीक है, तो उसमें इस टीम जो अभी फिलहाल टीम है इसको अगर छोड़ दो, इसके पहले की अगर बनाओ ना, तो बेसिकली मेरे हिसाब से सिर्फ दो इंग्लिश क्रिकेटर्स इसमें आएंगे। एक होंगे एंड्रयू फ्लिंटॉफ, दूसरे होंगे केविन पीटरसन। इसके अलावा और कोई भी क्रिकेटर इस लिस्ट में नहीं आएगा। ये आपको हालत बताता है इंग्लैंड की ओडीआई क्रिकेट टीम का। अब होता क्या है ना कि बहुत सारे लोग इंग्लैंड को पहले से चिढ़ाते थे कि यार तुम लोग ऑस्ट्रेलिया से लड़ते रहते हो कि हमने क्रिकेट ईजाद किया, हमने क्रिकेट ईजाद किया, लेकिन आप अभी तक कोई भी World Cup जीते नहीं हो। इसको उन लोगों ने दिल पे ले लिया। अब 2015 में क्या हुआ, आयन मॉर्गन जो कि पहले आयरलैंड के प्लेयर थे, बहुत सारे लोग कहेंगे ट्रेस्कोथिक भी अच्छे प्लेयर्स थे, ये सब अच्छे प्लेयर्स थे, तो मैं बता दूं वो उनके लिए अच्छे थे, ठीक है। वो जैसे अंधे में काना राजा हो जाता है ना, उसी टाइप का कि जहाँ कोई नहीं रहता वहां कोई थोड़ा सा अच्छा खेल जाता है। जैसे पाकिस्तान के एग्जाम्पल ले लो, बाबर आजम, तो जहाँ कोई नहीं खेल रहा तो वहां बाबर आजम थोड़ा अच्छा खेल रहा है तो उसको लोग Virat kohli से बेटर बता देते हैं। तो यही वाला हाल ट्रेस्कोथिक का भी था एंड बहुत सारे प्लेयर्स का। तो वहाँ पे कोई ट्रेस्कोथिक भी कोई अगर इंडिया में होता तो मेरे ख्याल से रणजी टीम के ऊपर नहीं आ पाता वो, मैं सच कह रहा हूँ। चलिए अच्छी बात है। अब इनकी जो प्रॉब्लम ये थी कि इनको बहुत दिल पे लग गया चीज के लोग बोलते थे यार कि तुमने ईजाद किया है कहते हो और तुम अभी तक, एक मोर्गन करके, पियर्स मोर्गन ऐसा कुछ नाम है, जो कि आपको पता होगा कि अमेरिकन आइडल या वो यूके वाला आइडल जो चलता है उसमें जज भी बन चुके हैं। उनका एक सहवाग के साथ एक बार बहुत ज्यादा आर्ग्यूमेंट भी हुआ था, तब उन्होंने कहा था, तो सहवाग ने उनको टीज करते हुए कहा था कि तुमने कहा है कि तुम क्रिकेट को ईजाद कर चुके हो और आप अभी तक कोई भी World Cup नहीं जीते, इसमें कितनी शर्म की बात है आपके लिए, तो उनको बुरा लग गया, ये सारे इंग्लैंड वालों को बुरा लग गया। तो उन्होंने कहा कि फिर चलो टीम बनाते हैं। 2015 के बाद से उन्हें आयन मोर्गन को, जो कि पहले आयरिश प्लेयर थे, पता है आयरलैंड के प्लेयर थे, उनको लिया और उनको टीम बना, कैप्टन बना लिया। अब एक्चुअली 2019 में जो टीम जीती थी ना, ये भी कोई बहुत अच्छी टीम नहीं थी, मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ, ठीक है। बहुत सारा दिखाया गया। इनके सक्सेस होने का क्या रीजन था पता है? इन लोगों ने ना 10 बैट्समैन वाली टीम बनानी चालू की जो बहुत मारते हो, ठीक है, खेल के तोड़ के मारते रहते हो, ऐसा ऐसा खाली बैट घुमाते रहते हो, बस ऐसा वाला। इनके प्लेयर्स बहुत ज्यादा, जैसे ऑस्ट्रेलिया की टीम देख लो 2000 वाली, वहां पे ना 4-5 प्लेयर ऐसे थे जिनका एवरेज यार 45-50 के आसपास का था। उसी टाइम की इंडिया देख लो या इस टाइम की इंडिया देख लो, तो कुछ बहुत सारे टेक्निकल प्लेयर्स हैं हमारे पास। इंग्लैंड में कोई भी टेक्निकल प्लेयर बैट्समैन नहीं है, ठीक है, वो सिर्फ बल्ला भाजने वाले लेके आ रहे थे। उनके पास उनको ऐसा हो गया था कि हमको कम से कम 9 बैट्समैन चाहिए और 7 से 8 बॉलर चाहिए, ऐसी टीम। तो उन्होंने ऑलराउंडर को चुनना चालू किया। तो जितने भी मैक्सिमम, आज पता है उनके पास 8 बॉलर्स थे कल के मैच में, 7 से 8 बॉलर उनके पास। आपको मालूम है वुड्स था, जो रूट था जो बॉलिंग कर सकता था, इसके बाद बेन स्टोक्स है ये बॉलिंग कर सकता था, Moeen Ali, Liam Livingstone, Chris Woakes, David Willey, Adil Rashid, ये सारे लोग बॉलिंग कर सकते हैं। मतलब 8 लोग ऐसे हैं जो बॉलिंग कर सकते थे। एंड आपको पता है कि उसमें नंबर 10 तक, एक सिर्फ आप मार्क वुड को छोड़ दो तो बाकी सारे नंबर 10 तक बैटिंग भी कर सकते हैं। तो इन लोगों ने ऐसे लोगों का ग्रुप बनाया जो बैटिंग भी अच्छी ठीक ठाक कर सकते हो और बॉलिंग भी ठीक ठाक कर सकते हो, ताकि मतलब पीटते थे पकड़ के। तब इंग्लैंड की पिच थी, ठीक है, अब उसमें इन लोगों ने पीटना चालू किया। अब ये एक सीजन के लिए चल सकता है, एक टाइम तक के लिए चल सकता है ये ट्रिक जो है, लेकिन ज्यादा लंबा नहीं चल सकता। अगर आपके पास टेक्निकल प्लेयर्स नहीं है ना, तो आपकी टीम ज्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाएगी। और अगर टेक्निकल प्लेयर्स हैं और फ्लॉप हो रहे हैं तो ज्यादा टाइम तक फ्लॉप भी नहीं होंगे, वो बाद में अपने आप ही वो इवॉल्व करके अच्छे हो जाएंगे। और यही चीज हुई इंग्लैंड के साथ। 2019 में उन्होंने गिरते पड़ते किसी मैच में अच्छा करते, एट द एंड जीत तो लिया, बट एक्चुअली वो डिजर्व नहीं करते थे। उनके जीतने के दो मेन रीजन थे, पहला कि World Cup इंग्लैंड में हुआ था, एंड दूसरा कि उनके पास पीटने वाले प्लेयर बहुत ज्यादा हो गए थे जो बहुत मारते थे खाली, ठीक है। उनका काम था बल्ला भजाओ घुमाओ, पचास ओवर तक खेल जाएंगे, खाली घुमाते रहो बल्ला। तो इसी चीज के चलते वो लोग जीत गए। एंड एक प्लस फैक्टर था उनका बेन स्टोक्स, ये था प्लस प्लेयर जो मैं कहूंगा। अदरवाइज मैं नहीं मानता कि उनके पास कोई ऐसा एक्स फैक्टर था उस टाइम पे जो उनको, बटलर ठीक ठाक बैट्समैन था और मैं कहूंगा बेन स्टोक्स, ये दो प्लेयर्स थे जो लेके गए उनको, यही रीजन था। लेकिन जब उन्हें इंग्लैंड से बाहर आना पड़ा ना, तो इनकी ये सारी ट्रिक फिसड्डी हो गई, क्योंकि इनके पिच जो थे ना, ये अच्छी खासी बाउंस देते थे और बैट पे बॉल आती थी तो वहां पे मारते थे। जहां पे बॉल टर्न होने लगा, जहां पे बॉल घूमने लगा, वहां पे इनकी हालत पस्ती हो गई। एंड यही रीजन हुआ कि इंग्लैंड से बाहर आते इनकी पोल खुलनी चालू हो गई। और इस बार इंडिया में जो भी हुआ है इसका यही रीजन है कि इनकी पोल पट्टी खुली है और ये ज्यादा टाइम तक सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। आप देखोगे ना, इसमें से बहुत सारे प्लेयर्स हो सकता है कि अगले दो तीन साल बाद आपको देखने को भी ना मिले इंग्लैंड की टीम में, ज्यादा चांसेस हैं मेरे हिसाब से। यही रीजन है, बहुत टाइम से खेलता रहे। इंग्लैंड कभी भी ओडीआई की टीम नहीं रही है अच्छी वाली। उन्होंने टी ट्वेंटी को थोड़ा सा एडवांस करके ओडीआई बनाया और 2019 का World Cup जीत लिया, लेकिन ये कभी भी बहुत अच्छी टीम ओडीआई की नहीं रहे हैं। उन्होंने वही टी ट्वेंटी को थोड़ा सा लॉन्गर फॉर्मेट में खींचने की कोशिश की है, बस और कुछ नहीं। उनका एक फंडा है, ठीक है, टी ट्वेंटी के हिसाब से खेलो, अगर आप तीस ओवर भी खेलते हो तो भी तीन सौ मार दोगे, यही वाला फंडा है। और तीन सौ एक अच्छा स्कोर होता है। उनके बॉलर्स कभी भी अच्छे नहीं रहे, घटिया किस्म के बॉलर हैं। जो ये बॉलर्स हैं ना, इनका सिर्फ यही काम है कि अपने बैट्समैन ना साढ़े तीन सौ चार सौ मार सकते हैं, अपना काम है कि सामने वाली टीम को तीन सौ के आसपास तक रोकना है। कोई एक पिट गया तो दूसरे वाले को आठ आठ ऑप्शन है उनके पास, तो यही उनका काम है। उनसे घटिया बॉलिंग और किसी भी टीम की नहीं है। इंग्लैंड की बॉलिंग कभी भी अच्छी नहीं रही है। इवन 2019 World Cup में उनकी बॉलिंग बहुत घटिया थी। यही रीजन है कि वो इस बार यहाँ पे फिसड्डी हो गए। उनकी बॉलिंग ने उनको ज्यादा हराया है। बैटिंग आपको फिसलती हुई दिख रही है, लेकिन एक्चुअली बैटिंग के साथ साथ उनकी बॉलिंग ने भी उनको हराया। जो पिच पे आप सामने वाली टीम को डेढ़ सौ पे आउट कर सकते हो, वो पिच पे उन लोगों ने ढाई ढाई सौ तीन तीन सौ स्कोर करवाया है। ये रीजन है। चलिए, तो यही रीजन है इंग्लैंड के फ्लॉप होने का। बाकी आप बताओ आपको क्या लगता है, जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। और इंडिया वर्सेस श्रीलंका दो तारीख को मैच है, श्रीलंका का आज भी मैच है, इसके बाद दो तारीख को फिर मैच है। जल्दी जल्दी मैच करवा रहे भाई। मुझे लगता है कि इंडिया को जाना चाहिए अपने वीकेस्ट इलेवन के साथ, जो ट्राई नहीं किए हुए प्लेयर्स हैं या फिर जो कमजोर प्लेयर्स हैं उनको श्रीलंका के खिलाफ उतार दें। क्या पता सिराज भाई फिर से छिल जाए, कुछ मिल जाए उनको। वैसे शामी को रखना चाहिए, मुझे लगता है कि शामी को रखना चाहिए। एंड मुझे लगता है Bumrah उमराह को थोड़ा सा अगर रेस्ट देना चाहते हो दे सकते हैं।
वेट करना, कुछ बहुत सारी चीजें इसके ऊपर आने वाली हैं अगले वीडियोस में। कैसा लगा वीडियो जरूर बता देना, पसंद आया लाइक कमेंट शेयर कर देना, नहीं पसंद आया डिसलाइक कर देना, मुझे बता देना क्यों पसंद आया। और भी बहुत सारे वीडियोस हैं, उन्हें भी चेक कर सकते हो और मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो। सपोर्ट कुछ खास नहीं करना, साइड में देखो बैक टाइम उसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और सपोर्ट कर सकते हो। अभी के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में कुछ नया के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।